Hi guys, welcome back to my channel. आज हम लोग बहुत ही delicious Iftar special mutton kebab बनाने वाले हैं। तो चलिए हम इसके इंग्रेडिएंट्स देखते हैं। हमें चाहिए हाफ़ के जी मटन, उसे बॉईल कर लेंगे और छोटे छोटे पीस कर लेंगे। और हमें चाहिए वन टेबलस्पून धनिया powder, half tablespoon mutton masala, one and half tablespoon मिर्ची पाउडर, वन टेबलस्पून गरम मसाला, one tablespoon salt, half tablespoon हल्दी, वन टेबलस्पून ज़ीरा। एंड हमें चाहिए टू हंड्रेड ग्राम दालिया, दो मीडियम साइज़ बारीक चॉप्ड प्याज, तीन टमाटर को ग्राइंड कर लेना है एक स्मूथ पेस्ट में, खड़ा धनिया एक टेबलस्पून, आधा नींबू, तीन से चार हरी मिर्च बारीक कटी हुई, दस से बारह कड़ी पत्ते बारीक कटे हुए, हरा धनिया हाफ कप, वन टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। अब हमें मटन, खड़ा धनिया, कड़ी पत्ते, हरे मिर्च को अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लेना है। देखिए कुछ इस तरह। इसे हम एक बॉल में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब हम दालिया को एकदम बारीक पीस लेंगे। हम इसे भी एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे और उसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें सारे ड्राई स्पाइसेस, धनिया पाउडर, मटन मसाला, मिर्ची पाउडर, गरम मसाला, नमक, हल्दी और ज़ीरा और टोमेटो प्यूरे, अदरक लहसुन पेस्ट, धनिया, प्याज और नींबू को ऐड करेंगे। और अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। हमें इसे में वाटर का यूज़ नहीं करना है। हमें इसका एक डो रेडी कर लेना है। देखिए हमारा डो रेडी हो गया है। अब हम कढ़ाई लेंगे, उसमें ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल को अच्छा गर्म होने देंगे। अब हम डो में से छोटे छोटे पेड़े लेंगे और उसकी टिक्की बनाएंगे, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं। इन्हें हमें फ़ौरन ही फ्राई करना होगा। देखिए ऑयल गर्म हो चुका है। देखिए हमारा कबाब रेडी है। अब हम सभी कबाब इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। हमें कबाब को गोल्डन ब्राउन होने तक कर फ्राई करना है। देखिए कबाब गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे।
देखिए कबाब रेडी हो चुके हैं। देखिए कबाब कितने tasty और डिलीशियस लग रहे हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thanks for watching.